Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC gravitation का एक question. A body of mass small m is taken from the earth surface to height h equal to twice of the radius of earth. The increase in potential energy will be g acceleration due to gravity on the surface of earth. और ये चार चॉइस इस क्वेश्चन को दो तरीके से कर सकते हैं। एक जिसको डायरेक्टली फॉर्मूला याद है उसके लिए तो दो लाइन का है, और इसको याद नहीं है तो फिर फिर भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट मेथड कर रहे हैं पहले जिसको डायरेक्टली फॉर्मूला याद है उससे, ठीक है। तो जानते हो पहले डायग्राम बनाते हैं कि एक तो आपकी अर्थ है ये, ठीक है, और ये अर्थ का मास है और ये अर्थ की रेडियस है आर ई, ठीक है। ये सरफेस ऑफ अर्थ हो गया। इससे कितनी हाइट पर, टू आर हाइट पर एक बॉडी को ले जाना है। यहां से पहले सरफेस पर पहले बॉडी, इसका मास स्मॉल एम है, और इसको मूव कराना है आपको यहां से और इस जगह पे ले आना है। कितनी हाइट पर, अर्थ के सरफेस से टू टाइम्स ऑफ अर्थ की रेडियस के यहां पे ले आना है। ए से बी मूव कराना है। तो ऊपर की तरफ चलने पर कितनी potential energy में इंक्रीमेंट होगा ये हमसे पूछ रहा है। तो increasing potential energy, increasing potential energy, तो डेल्टा यू इसका फॉर्मूला होता है, हमें याद होना चाहिए, एम जी एच। यहाँ जिस बॉडी को मूव करा रहे हैं उसका मास है स्मॉल एम और one plus H upon R. लेकिन ये फॉर्मूला हमेशा नहीं लगाते, ये तब लगाते हैं जब एच अर्थ की रेडियस के कंपेयरिंग बड़ा हो, नेग्लिजिबल ना हो एच अर्थ की रेडियस के कंपेयरिंग, ठीक है, ठीक है। तो एच नेग्लिजिबल नहीं होना चाहिए अर्थ की रेडियस कंपेयरिंग, तब लगा सकते हैं। यहाँ पे तो एच बराबर टू आर ई तो लगा सकते हैं। तो डेल्टा यू बराबर एम जी एच, एच की वैल्यू टू आर ई और one plus two R E over R E, ये आर ई होता है, आर ई लिख देता हूँ अर्थ के लिए, तो आर ई से आर ई कैंसिल, तो नीचे हो गया थ्री और ऊपर है टू, तो two by three M G R E. और जी एस अर्थ के सरफेस पर एस ड्यू टू ग्रेविटी होती है यहाँ पर इस फॉर्मूले में, जी अर्थ के सरफेस वाला एस ड्यू टू ग्रेविटी है, तो डेल्टा यू इतना आ गया two by three M G R E, इसीलिए इसकी जो चॉइस हो गई सी चॉइस के करेक्ट। वो कितना आसानी से हो गया। फॉर्मूला अगर लर्न है, ये वाला फॉर्मूला हमें याद होना चाहिए, लेकिन साथ में ये भी याद रहना चाहिए ये इस कंडीशन में वैलिड है। अगर एच अर्थ की रेडियस की कंपेयरिंग नेग्लिजिबल होता तो एच इसमें हम किसको इग्नोर करते, एच अपॉन आर ई को छोड़ देते हैं हम, इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं बेटा, क्योंकि ये एक से कम हो गया और एक से कम है तो इसे नेग्लेक्ट कर देते तो डेल्टा यू कितना आता, एम जी एच आता, इतना आता। फिर ये ये नेग्लिजिबल हो एच अर्थ की रेडियस कंपेयरिंग तब लगाते हैं इसको, ठीक है।
अब सेकंड मेथड में आ जाए, सेकंड मेथड से कैसे करते हैं, तो देखो सेकंड मेथड में हम करें तो हम इस जगह पर ग्रेविटेशनल potential energy लिख लेते हैं, इनिशियल कितनी है यू आई, ये लिखें तो माइनस का जी कैपिटल एम और स्मॉल एम, दोनों का मास मल्टीप्लाई किया और इन दोनों के बीच की शॉर्टेस्ट सेपरेशन जो कि आर ई है। तो इनिशियल potential energy जब ये इस जगह पर है तो इतनी potential energy है, जब ये बी पॉइंट पहुँच जाएगा तो ये फाइनल potential energy लिख लेते हैं, माइनस का जी अर्थ का मास और बॉडी का मास ओवर इन दोनों के बीच की शॉर्टेस्ट सेपरेशन। तो बी पोजीशन पर लिख रहे हैं तो बी पॉइंट और बॉडी यहाँ पे पहुँच गई, इसका मास स्मॉल एम है और कैपिटल एम अर्थ के सेंटर के बीच की शॉर्टेस्ट सेपरेशन जो कि कितनी है आर ई है और H R E plus H और एच कितना है two R E, two R E तो कितना हो जाएगा R E plus H three R E हो जाएगा, तो ये आर थ्री आर ई। एक्चुअल में एक पॉइंट और बता देता हूँ, किसी भी पॉइंट का, जैसे ए पॉइंट की अगर हमें potential energy लिखनी है तो मास इंटू ए पॉइंट का पोटेंशियल ड्यू टू अर्थ, क्योंकि यहाँ पे एक ही सोर्स है अर्थ जिसके ग्रेविटेशनल फील्ड में स्मॉल एम है, तो स्मॉल एम लिख लो। स्मॉल एम किसके ग्रेविटेशनल फील्ड में है, अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में, तो अर्थ का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ए पॉइंट का है ना। तो वैसे नेट लिखते हैं यहाँ पे केवल अर्थ ही यूज कह रहा हूँ इसीलिए ए, और ए पॉइंट का पोटेंशियल लिखें, अर्थ एक सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर के सरफेस पर कितना ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है अगर वो फॉर्मूला याद है तो यहाँ लिख लो माइनस का जी कैपिटल एम और अर्थ के सरफेस पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इतना होता है। ये अर्थ के सरफेस पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है सरफेस पर, इसलिए लिख देंगे माइनस का G capital M small M by R. Actual में potential energy ऐसे निकालते हैं हम, ठीक है ना। लेकिन अगर फॉर्मूला याद हो डायरेक्ट तो ठीक है, अगर बी पॉइंट पे निकालनी है तो मास और बी पॉइंट का gravitational potential at point B due to earth, gravitational potential at B due to earth, तो एम, अब देखो अर्थ एक सॉलिड स्फीयर है और वो पॉइंट बी जो है वो आउटसाइड द सॉलिड स्फीयर है, और आउटसाइड जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है सॉलिड स्फीयर के लिए जी एम सेंटर से आउटसाइड पॉइंट तक की डिस्टेंस, सेंटर से आउटसाइड पॉइंट तक की डिस्टेंस, तो ये डिस्टेंस लिखेंगे जो कि थ्री आर ई है, तो थ्री आर ई, इसीलिए आ जाएगा माइनस का G capital M small M by three R E. तो potential energy at point B पर इतनी आ जाएगी। तो एक फॉर्मूला याद रखिए, लेकिन ध्यान रखना अगर और भी और कोई प्लेनेट होता बाद में तो ये नेट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है एट पॉइंट ए का, लेकिन ये टेस्ट मास है और ये जिसके ये ग्रेविटेशनल फील्ड में है, तो यहाँ पर अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड में उसका पोटेंशियल लिखेंगे, ठीक है। चलिए अब डायरेक्टली हमें याद है, मैंने डायरेक्ट लिख लिया। चेंज इन potential energy पूछ रहा है, अच्छा अब बताओ पहले तो यू आई ज्यादा है कि यू एफ? तो देखो ऐसा लगता है कि ये वाली वैल्यू बड़ी है तो ये छोटी होगी, हाँ नेगेटिव में स्मॉल होगी, नेगेटिव में ये वाली वैल्यू स्मॉल होगी और ये नेगेटिव में बड़ी होगी। तो ये वाली वैल्यू नेगेटिव में बड़ी है, इसलिए ये स्मॉल है। ये नेगेटिव में स्मॉल है दैट मीन्स बड़ी है। इन्फिनिटी पे चले जाएँगे ना हम तो इनफाइनाइट पर रेफरेंस पॉइंट मानते हैं हम, potential energy जीरो मानते हैं। ये फॉर्मूला जो है तभी तक वैलिड है जब हम इनफाइनाइट पर रेफरेंस पॉइंट मान लें और वहां पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल भी जीरो मान लें और potential energy भी जीरो मान लें। ये मैक्सिमम होती है, इन्फिनिटी पर मैक्सिमम होती है, है ना। तो ऊपरी तरफ चलने पर potential energy बढ़ती है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो लगा दीजिए increasing potential energy, increasing potential energy, तो delta U, U final minus U initial, change लिख लो, यू फाइनल लिख लो माइनस का G capital M small M over three R E और माइनस एंड माइनस का G M small M over R E. तो देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस हो गया तो इसे लिख सकते हैं माइनस का G capital M small M over three R E और प्लस हो गया ये G capital M small M over R E. यहाँ से आप थ्री आर ई एलसीएम ले लें तो थ्री आर ई से थ्री आर कटेगा, G M M plus R E से आर कटेगा, three G M M, three में से एक घटा दिया तो दो बचेंगे, तो दो G M M over three R E. अब इस जी एम की जगह पर आप पुट कर दो कितना, अर्थ के सरफेस पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है ना, अर्थ के सरफेस पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है जी, ये होती है जी कैपिटल एम अर्थ का मास और अर्थ की रेडियस का स्क्वायर। यहां से जी कैपिटल एम निकालेंगे तो जी आर स्क्वायर लिख सकते हैं हम। तो जी एम की जगह पे जी आर स्क्वायर लिख दो, तो two small G R square और small M over three R E, ये आर ई लिख लो, अर्थ की रेडियस आर ई मान लें तो ठीक है। तो एक आर ई से एक आर ई काट दो तो ये हो जाएगा two by three M G R E, आया वही देखो, ठीक है। वो तो मैंने इतनी सारी डा-, डाटा बताए हैं आपको, इसलिए टाइम लगा, डायरेक्टली लिखता मैं इसको तो आसानी से जल्दी हो जाता। पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.